जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, केवल ये तीन काम करने से माता काली और देवी शक्ति बस 7 दिन में ही सिद्ध होने लग जाती है आपके पास। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग अपनी पूजा पाठ के समय या फिर मंत्र जाप के समय ये तीन कार्य करते हैं तो आपके पास उस देवी की जिसकी आप पूजा कर रहे हैं, जिसके आप मंत्र जप रहे हैं, वो देवी की सिद्धि आपको मिल चुकी है, आपके पास है उसकी सिद्धि। अगर आप लोगों के साथ ये सब चीज़ें होने लगती हैं, मतलब जैसे मान लो आप माता काली के मंत्र का जाप कर रहे हो, ठीक है, और मंत्र कौन सा है? मंत्र है ओम क्रीम कालिकाय नमः। इस मंत्र का ही आप लोग जाप कर रहे हो। तो आप लोगों को जाप करने से पहले, पूजा पाठ करने से पहले ये तीन कार्य जरूर करने चाहिए, जिस कार्य से आपको सिद्धि मिलने में और भी जल्दी आसानी होती है। समझ रहे हैं? जैसे आपने आज के समय में देखा होगा, काफ़ी ज़्यादा भक्त हैं, तांत्रिक हैं, जिनको काफ़ी काफ़ी साल लग जाते हैं, बीस बीस साल, जब जाके उनको सिद्धियाँ प्राप्त होती हैं। तो आप लोगों को अगर ज़रूरत में, अगर जल्दी में आपको शक्ति प्राप्त करनी है तो आपको ज़्यादा समय नहीं लगता, बस आपकी एक परीक्षा होती है, परीक्षा के बाद आपको तुरंत माता काली की शक्ति मिल जाती है। तो ये तीन काम आपको ज़रूर करने चाहिए अगर आप लोगों को माता काली की सिद्धि जल्दी प्राप्त करनी है तो। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी के साथ ही बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो जितने भी काली माता के भक्त हैं, जो देवी माँ काली की शक्ति को मतलब सिद्ध करना चाहते हैं, उनकी सिद्धि को प्राप्त करना चाहते हैं, तो आप लोगों को माता काली की सिद्धि 7 दिन में ही मिल जाएगी। मतलब माँ काली आपके पास 7 दिन में ही सिद्ध हो जाएगी, जब आप लोग माता काली की पूजा पाठ के समय, मंत्र जाप के समय ये तीन कार्य पहले करेंगे। तो चलिए भक्तों, मैं आपको बता देती हूँ आपको क्या कार्य हैं जो सभी भक्तों को अपने घर में करने चाहिए मंत्र जाप करने से पहले और पूजा पाठ से पहले। तो पहला कार्य, जब आप माता काली की मंदिर में जोत जलाते हो, ठीक है, तो जोत जलाते समय आप लोगों को सबसे पहले अपने घर की चौखट पर दिया जलाना चाहिए। समझ रहे हैं आप? जैसे मान लो आप अपने घर के मंदिर में जोत जला रहे हो, तो आपने वहाँ पे मंदिर में जोत जला दी, जोत जला के आपको डायरेक्ट अपने घर की चौखट पे आपको एक छोटा सा दिया मट्टी का, सरसों के तेल का भर के जलाना ज़रूर चाहिए। इसको जलाने से आपको जल्दी सिद्धि प्राप्त होती है और आपके कार्यों में कोई भी आपके रुकावट आती हो या फिर आने वाली हो तो वो सब चीज़ें आपके कार्य में रुकावट नहीं आती, आपको जल्दी ही माता काली की सिद्धि मिल जाती है। पहला कार्य ये आपको ज़रूर करना चाहिए। और अगर आप चाहते हैं कि 7 दिन में माता काली की सिद्धि आपको मिल जाए या अन्य देवियों की सिद्धि आपको 7 दिन में केवल मिल जाए, तो लगातार आपको 7 दिन तक माता काली के व्रत रखने चाहिए। व्रत कैसे रखते हैं माता काली के, वो मैंने आपको ऑलरेडी वीडियो में बता ही रखा है। वैसे मैं आपको यहाँ भी बता देती हूँ। व्रत रखने के लिए आपको सुबह से लेकर शाम तक भूखा रहना है, कुछ नहीं खाना, बस चाय पी सकते हैं, दूध पी सकते हैं और उसके साथ साथ चिप्स वगैरह जो होती है आलू की वो खा सकते हैं। फिर शाम को आपको पूजा पाठ करके माता काली का हवन करके अपने घर में तब आपको व्रत को खोलना होता है। व्रत में आप लोग मतलब हरी सब्जी खा सकते हैं, चाहे वो लहसुन प्याज की हो उसे खा सकते हैं, लेकिन चिकन वगैरह नहीं खा सकते। ऐसे आपको 7 दिन तक व्रत रखने चाहिए अगर आपको 7 दिन में माता काली की सिद्धि प्राप्त करनी है तो। तीसरा काम, जब आप माता काली की सुबह के समय पूजा पाठ करते हैं तो आप लोगों को डायरेक्ट पूजा पाठ नहीं करनी चाहिए। पहले आप लोगों को अपने घर में माता काली को सबसे पहले स्नान कराना चाहिए। स्नान कैसे कराते हैं? जैसे हम सूर्य देव को जल चढ़ाते हैं लोटा भर के, वैसे ही आपको माता काली के नाम का जल चढ़ाना होता है, जिससे कि माता काली को स्नान कराना, ठीक है। आपको सबसे पहले माता को स्नान कराना चाहिए, फिर जाके आपको पूजा पाठ अपने घर के मंदिर में करनी चाहिए। जैसे कुछ लोग होते हैं डायरेक्ट नहा धो लिए और पूजा पाठ कर ली, तो ऐसे आपको नहीं करनी चाहिए। अगर आपने ये 3 काम करने स्टार्ट कर दिए तो आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा, 7 दिन में ही माँ काली की सिद्धि आपको मिल जाएगी। जब आप लोगों को शक्ति मिल जाएगी, माँ की सिद्धि प्राप्त हो जाएगी, तो ये चीज़ें आपके साथ होने लगेगी। जैसे कि मैं आपको बताऊं, जब सिद्धि मिल जाती है तो आपके शरीर के हर अंग में आपको दर्द देखने को मिलेगा, ठीक है। सपने में झटके लगेंगे, सपने में माता काली दिखाई देगी अन्य रूपों में, मंदिर दिखाई देंगे माता काली के अन्य रूपों में। और उसके साथ साथ अगर आपके घर में कोई भी बीमार व्यक्ति है, अगर उसके ऊपर आपने हाथ रख दिया तो वो उसी वक्त से ठीक हो जाएगा, चाहे उसे कितनी भी बड़ी बीमारी हो, कुछ भी हो। तो जिसको सिद्धि मिल जाती है उस लोगों के साथ ये चीज़ें होने लग जाती हैं। अगर आप लोगों के साथ ये चीज़ें हो रही हैं तो आपको सिद्धि मिल चुकी है, अगर नहीं हो रही है तो अभी आपको सिद्धि नहीं मिली है। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए दोस्तों, हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की मनोकामना पूरी करें।